प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
21 दिसंबर बृहस्पतिवार। पहला पाठ श्रेष्ठ गीत, अध्याय 2 वचन संख्याएँ 8 से 14 तक। मैं अपने प्रियतम की आवाज़ सुन रही हूँ, वह पर्वतों पर उछलते कूदते, पहाड़ियों को लांघते हुए आ रहा है। मेरा प्रियतम चिकोर के सदृश है अथवा तरुण मृग के सदृश है। वह हमारी दीवार की ओट में खड़ा है, वह खिड़की से ताक रहा है, वह जाली में से झांक रहा है। मेरा प्रियतम बोल रहा है, वह मुझसे कहता है, प्रिय सुंदरी उठो, मेरे साथ चलो। सुनो, शीतकाल बीत गया है, वर्षा ऋतु समाप्त हो रही है। पृथ्वी पर फूल खिलने लगे, गीत गाने का समय आ गया और हमारे देश में कपोत की कूजन सुनाई दे रही है। अंजीर के पेड़ में नए फल लगे हैं और दाखलताओं के फूल महक रहे हैं। प्रिय सुंदरी उठो, मेरे साथ चलो। मेरी कपोती चट्टानों की दरारों में, पर्वतों की गुफाओं में छिपने वाली, मुझे अपना मुख दिखाओ, अपनी आवाज़ सुनने दो, क्योंकि तुम्हारा कंठ मधुर है और तुम्हारा मुख सुंदर है। यह प्रभु की वाणी है।
संत लूकस के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय एक पद संख्या उनचालीस से पैंतालीस तक।
मरियम पहाड़ी प्रदेश में यूदा के एक नगर के लिए शीघ्रता से चल पड़ी। उसने जकरियास के घर में प्रवेश कर एलिजाबेथ का अभिवादन किया। योगी एलिजाबेथ ने मरियम का अभिवादन सुना। बच्चा उसके गर्भ में उछल पड़ा और एलिजाबेथ पवित्र आत्मा से परिपूर्ण हो गई। वह ऊंचे स्वर से बोल उठी, आप नारियों में धन्य हैं और धन्य है आपके गर्भ का फल। मुझे ये सौभाग्य कैसे प्राप्त हुआ कि मेरे प्रभु की माता मेरे पास आई? क्योंकि देखिए, जो ही आपका प्रणाम मेरे कानों में पड़ा, बच्चा मेरे गर्भ में आनंद के मारे उछल पड़ा। और धन्य है आप जिन्होंने ये विश्वास किया कि प्रभु ने आपसे जो कहा वह पूरा हो जाएगा। यह प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। प्यारे भाई और बहनों, आज 21 दिसंबर है। 21 दिसंबर की विशेषता यही है कि आज दिन बहुत छोटा लगेगा और रात ज़्यादा लंबी होगी और आज से दिन बढ़ते लगेगा धीरे धीरे। जैसे जोगन बपतिस्ता ने कहा था कि मैं घटता जाऊँ और बढ़ता जाए, आज से रात छोटी हो जाने लगेगी और दिन बढ़ने लगेगी। आज के प्रथम पाठ में हम पाठ सुने हैं so from song of songs, Suleman के नाम पर लिखा गया। इसका नाम है सॉन्ग ऑफ सॉन्ग्स, गीतों का ये गीत है, इसलिए सर्वश्रेष्ठ गीत माना जाता है। और इसको यहूदी धर्म ग्रंथ में, द हिब्रू कानन, इसमें यहूदी धर्म ग्रंथ में स्थान मिला था। शायद इसका एक मुख्य कारण यही है कि ये सोलोमन के द्वारा लिखी गई कविता के रूप में मानने लगा। शायद इसका ऑथर सोलोमन हो सकता है, नहीं तो किसी ने लिखा है सोलोमन के ज़माने में। ये बहुत पुराना गीत संग्रह है।
और इस वजह से इसको उसकी मान्यता मिली। साथ साथ इसके कुछ गीत यहूदी अपने मैरिज इत्यादि में इस्तेमाल किया करते थे और यहूदियों के जो प्रेयर सर्विस में भी इसका इस्तेमाल किया था, क्योंकि इसकी एक मुख्य इसका एक मुख्य कारण यही है कि इसमें प्रेमियों के बारे में, प्रेमी और प्रेमिका के रिश्ते के बारे में, नवयुवक और नवयुवक के बीच का प्रेम, उसका वर्णन होता है। और कुछ कामुक ऐसे ऐसे शब्दों का इस्तेमाल किया गया जो ये अंधा प्रेम की कहानी है। और इस कारण यहूदियों ने ये एक धार्मिक दृष्टिकोण से देखने लगा। हम पढ़ते हैं यिर्मयाह का ग्रंथ अध्याय दो पद संख्या एक में ईश्वर ने कहा, जब हम मेरा ईश्वर और यहूदियों के साथ जो रिश्ता था, ईश्वर ने उसको पति पत्नी के नवविवाहित पति और पत्नी के रूप में दिया था। होशिया के ग्रंथ अध्याय दो पद संख्या छः इत्यादि में हम पढ़ते हैं कि ईश्वर ने अपने ईश्वर और यहूदियों के बीच एक रिश्ता विवाहित विवाहिता के रिश्ता के रूप में दिया है। एक एलिगरी के रूप में इसको इस्तेमाल किया। ईश्वर का प्रेम अपनी जनता के प्रति प्रेम का ये दृश्य करते हैं। यहूदी उनका मान्यता के कारण इसको पवित्र कलीसिया ने भी अपने धर्म ग्रंथ में जमा किया, क्योंकि यहूदी कानून में इसका स्थान है, इसलिए पुराने व्यवस्थान के अंतर्गत इस गीत को पवित्र कलीसिया भी मान्यता देती है। हम जानते हैं कि ओरिजिन नामक एक बड़ा थियोलॉजियन रहा था प्रथम शताब्दी में और दूसरी शताब्दी के बीच उनका जन्म था। ये बड़ा थियोलॉजियन थे और उसने इसके ऊपर एक व्याख्यान लिखा था। कई संत कलीसिया में इसको एक आध्यात्मिक, जो ईश्वर के साथ हमारे रिश्ता की एक आध्यात्मिक ट्रेडिशन के रूप में मानने लगा। सेंट बर्नर्ड और इसके अलावा जॉन ऑफ द क्रॉस इसको ज़्यादा अधिक से अधिक प्रभाव रूप से इसको अपने आध्यात्मिक का आधार बना दिया कि ईश्वर के साथ हमारे प्रेम का रिश्ता है। हम जानते हैं कि ईश्वर प्रेम है। जॉन का पहला पद अध्याय चार पद संख्या आठ में हम पढ़ते हैं कि ईश्वर प्रेम है और इस प्रेम ईश्वर का ये परिभाषा है। ईश्वर प्रेम है तो ईश्वर का परिभाषा है। और जो प्रेम करता है वो सब कुछ देना चाहता है अपने प्रेमिका को या प्रेमी को।
प्रेम एक प्रकार का अंधापन है। लोग कहते हैं love is blind, love is illogical. उसमें कोई लॉजिक, तर्क या बुद्धि और दिमाग की बात नहीं है, दिल की बात होती है। ईश्वर ने हमें इतना प्रेम किया कि अपने पुत्र को हमारे लिए समर्पित कर दिया। तो बड़ा दिन हम मनाने जा रहे हैं कि यही ईश्वर का प्रेम की कहानी है। ईश्वर का प्रेम मनुष्य का रूप धारण कर हमें यीशु के रूप में मिला है। आज कलीसिया ये पाठ हमारे सामने रखते कर हमें ये समझाने लगते हैं कि ईश्वर हमें इतना प्यार करते हैं कि हमारे जैसा ईश्वर बनकर हमारे बीच आया यीशु के रूप में। ईश्वर, ईश्वर का प्रेम का ये अवतार है, एक मूर्तिकरण है। ईश्वर हमारे बीच निवास करने के लिए आने वाला है। इसलिए यह गीत को आज हमारे सामने रखी है पवित्र कलीसिया। ईश्वर के साथ आत्मा का ये रिश्ता है। ये प्रेमी या प्रेमिका के जैसे रिश्ता होना चाहिए। जैसे स्वसरकार कहते हैं, मेरी आत्मा तेरे लिए प्यासी है, जैसे हिरनी जलधारा के लिए प्यासी है, उसी तरह मेरी आत्मा तेरे लिए प्यासी है प्रभु। हर एक इंसान में ये, ये प्यास रखा है कि हम किसी भी चीज से संतुष्ट नहीं हो सकते हैं जब तक कि ईश्वर हमारे जीवन में नहीं आते। यही आध्यात्मिकता, ईश्वर के प्रति प्यास, ईश्वर के प्रति प्रेम जागृत हो जाए, तब हम ईश्वर के प्रति प्यास का अनुभव करेंगे। ईश्वर को खोजने वाले ने यही सोचा था, इसलिए रिश्ता है। हम, हम जानते हैं कि ईश्वर ने हमें प्रेम किया, यीशु के रूप में आया, आज हमारे लिए सब कुछ दे दिया। यीशु ने हमारा रूप धारण कर मनुष्य बनकर एक गरीब सा मनुष्य के इंसान के बच्चे के रूप में एक गौशाले में जन्म लिया, चरनी में। हम जानते हैं कि यीशु एक साधारण व्यक्ति के जैसा उनका जीवन था। बचपन में ही उनको एक रेफ्यूजी के रूप में, शरणार्थी के रूप में अपने जान बचाने के लिए भागना पड़ा मिस्र देश में। और जब वापस आए तो नासरत में रहने लगा। ये शायद यहूदिया में सबसे छोटा सा गांव रखा था। इसलिए नतानियल ने कहा था यीशु के बारे में, क्या नासरत से कुछ अच्छी चीज आएगी?
इसलिए गॉड फॉरसेकन एक गांव के रूप में, ऐसे गांव में यीशु रह थे और यीशु ने हमारे लिए सब कुछ दे दिया। हम जानते हैं, अपने दिल खोल कर क्रूस पर हमें दिखाया, मैं इतना प्रेम करता हूँ। हमें संसार को इतना प्रेम करते, संसार को उद्धार के लिए अपने को पूरा पूरे के पूरे दे दिया। इसलिए आज एक ये प्रेम गीत हमारे सामने रखा है। ईश्वर का हमारे प्रति अमर प्रेम का ये कहानी है और हम बड़ा दिन के लिए अपने को तैयार करते हैं। आज के सुसमाचार में देखते हैं माँ मरियम को स्वर्गदूत ने ये संदेश दिया था कि तुम कुमारी होते हुए भी पुत्र जन्म करेगी। माँ मरियम ने विश्वास किया। लूकास के सुसमाचार अध्याय एक में हम दो, दो लोगों को ईश्वर का संदेश मिलने की जो कहानी हमें दी गई है। पहला तो है सकरिया, सकरिया को ईश्वर ने अपने स्वर्गदूत गब्रियल के द्वारा संदेश दिया कि ये उनकी बीबी जो बांझ, बांझ है वो पुत्र प्रसव करेगी। सकरिया, सकरिया ने विश्वास नहीं किया था, इसीलिए उनको गूंगा बना दिया। माँ मरियम कुंवारी है। आओ कुंवारी माँ मरियम का संदेश दिया कि उसने कहा कि मैं कुंवारी हूँ। स्वर्गदूत ने कहा ईश्वर के लिए सब कुछ संभव है। माँ मरियम ने विश्वास किया, कहा जो कुछ प्रभु की इच्छा है मुझ में पूरी हो जाए। तभी से माँ मरियम ईश्वर की इच्छा पूरी करने के लिए पूर्ण रूप से तैयार हो गई। उनके लिए कृपा प्राप्त है। स्वर्गदूत ने कहा एक कुंवारी कृपापूर्ण ईश्वर से अभिषिक्त व्यक्ति है। हम माँ मरियम का गर्भ में जब यीशु आए तब माँ मरियम को ये प्रेरणा मिली। कोई भी व्यक्ति जब ईश्वर का प्रेम का अनुभव करते हैं तो वो चुप नहीं रह सकता। माँ मरियम दौड़ती है। एलिजाबेथ के बारे में माँ मरियम को स्वर्गदूत से संदेश मिला था कि वो गर्भवती है और उनका ये छठवां महीना है। माँ मरियम नासरत से चलती चली जाती है। आन खरीम जेरूसलम के पास एक गांव है। आप वहाँ पर सकरिया से एलिजाबेथ रहती थी। ये 125 मील की दूरी पर है। माँ मरियम उस जमाने में जाने का स-, स-, यात्रा करने की कोई सुविधा नहीं है। ये 2000 वर्ष पुरानी की बात है। आज जूदा का नगर तो ये उबड़ कबाड़ जगह है। जूदा के प्रदेश जगह में एलिजाबेथ रहती थी। माँ मरियम दौड़ के जाती है, शायद कई दिन लगी होगी, शायद अकेले गई होगी, मालूम नहीं है। और एलिजाबेथ के घर पहुंचते ही उसने जकरियास के घर प्रवेश कर एलिजाबेथ का अभिवादन किया। जो कि एलिजाबेथ ने मरियम का अभिवादन सुना, बच्चा उसके गर्भ में वो चल पड़ा। माँ मरियम को ईश्वर ने ये पवित्र आत्मा से परिपूर्ण करने का वरदान दिया था और ये अभी पवित्र आत्मा से परिपूर्ण हो गया। इस कारण वो जाती है और पवित्र आत्मा से परिपूर्ण व्यक्ति किसी के घर में जाती है, उनको आशीष मिलता है। एलिजाबेथ और माँ मरियम का रिश्ता तो माँ मरियम उनका कुटुंबिनी है, रिश्तेदार है। किस तरह का रिश्तेदार है ये तो बाइबल में दिया नहीं है। ये उम्र की तरफ से हम जानते हैं एलिजाबेथ अभी बूढ़ी हो चुकी थी, और इसीलिए माँ मरियम से वो एक पीढ़ी पहली की हो सकती है। इसलिए लोग उनको आंटी बोलते हैं। माँ मरियम की आंटी हो सकती है। माँ मरियम का रिश्तेदार है और ये रिश्ता ज़्यादा थोड़ा क्लोज रिश्ता होने की संभावना है, नहीं तो माँ मरियम इतना दौड़ कर जाएगी नहीं। दूसरी बात है, जब एक कुंवारी गर्भवती होती है वो अपने को छिपाना चाहती है। कोई भी कुंवारी गर्भवती हो तो वो समाज से अपने को छिपा कर रखना चाहिए। माँ मरियम ऐसा नहीं करती है। माँ मरियम जाती है अपने कुटुंबिनी के पास, इसलिए उनको उतना प्रेरणा मिलती है। जो कोई पवित्र आत्मा से अभिषिक्त है, जिनके दिल में यीशु निवास करता है, वो तुरंत सेवा के लिए जाती है। माँ मरियम सेवा के लिए जाती है। वो जानती है कि एलिजाबेथ को उनकी सेवा की जरूरत है। अभी ये गर्भवती होती हुई और ये भी छठे महीने उनका बीत गया और उनका समय एक प्रसव का समय आने वाला है। वो बूढ़ी है, उनको मदद चाहिए। माँ मरियम ये देख कर चली जाती है उनकी सेवा के लिए। और जब माँ मरियम के आने पर एलिजाबेथ गर्भ गर्भस्थ शिशु जोहन बपतिस्ता वो आनंद के मारे उछल पड़ता है। एलिजाबेथ के गर्भ में स्थित बच्चा आत्मा से अभिषिक्त हो जाता है, क्योंकि यीशु आया है उनके पास। जिनके भी पास यीशु आता है उनका जीवन बदल जाता है। जैसे हम लोग जब से प्यारा यीशु आया मेरा जीवन बदल गया। हर एक इंसान के जीवन में जब यीशु आता है उनका जीवन बदल जाता है। जोहन माँ के गर्भ में ही यीशु की उपस्थिति का अनुभव करता है और उनका जीवन बदल जाता है। यह अनुग्रह और कृपा का अवसर बना था। एलिजाबेथ ने कहा, माँ मरियम को देखकर आप नारियों में धन्य हैं।
और आपके गर्भ का फल वो भी धन्य है। जैसे यह माँ प्रणाम मरिया में इस पवित्र वचन को जोड़ देते हैं। प्रणाम मरिया की प्रार्थना अधिकांश पवित्र वचन से लिया गया है। प्रणाम मरिया कृपापूर्ण स्वर्गदूत ने कहा था, और धन्य है आप नारियों में, धन्य है आपका गर्भ का फल, ये एलिजाबेथ ने कहा है। एलिजाबेथ आत्मा से प्रेरित होकर कहती है आप धन्य है नारियों में। माँ मरियम कहती है मेरी आत्मा प्रभु का गुणगान करती है, मेरा मन अपने मुक्तिदाता ईश्वर में आनंद मनाता है, क्योंकि उसने अपनी दीन दासी पर कृपा दृष्टि की है। इसलिए प्रभु की गुणगान करने लगती है। ये तो एलिजाबेथ को भी प्रेरणा मिली है माँ मरियम के आगमन से। वो कहते हैं आप धन्य हैं और आपका गर्भ का फल वो धन्य है। कोई भी ईश्वर के द्वारा अभिषिक्त होता है, उनका एक कृपा है उनको अभिषिक्त होने का, परंतु उनके साथ साथ उनकी जिम्मेदारी भी होती है। जब हम प्रभु से कृपा पाते हैं, ये हमारे लिए आशीष है, साथ साथ हमारा कुछ जिम्मेदारी होती है दूसरों के प्रति। अब्राहम को ईश्वर ने चुना और आशीष दिया और अब्राहम से कहा तुम सभी राष्ट्रों के लिए आशीष का कारण बनेगा। उसी तरह जिसको भी अभिषेक मिलता है वो धन्य है, साथ साथ उनका अपनी जिम्मेदारी है दूसरों के प्रति, अपने समाज के प्रति, अपने परिवार के प्रति। माँ मरियम को यह जिम्मेदारी दिया था। एलिजाबेथ कहती है कि प्रभु ने आपसे जो कहा गया है वो पूरा हो जाएगा। हम जानते हैं कि माँ मरियम से बहुत कुछ कहा गया था, ये सब पूरा होगा, परंतु हम जानते हैं कि माँ मरियम को इसका पूरे के पूरा मूल्य चुकाना पड़ा। यीशु की माँ होने के कारण यीशु के साथ यीशु के क्रूस का वो भी सहभागी बन गई। यीशु के क्रूस के नीचे खड़े होकर माँ मरियम अनुभव करते हैं प्रभु की माँ बनने का क्या अर्थ है। परंतु माँ मरियम के बारे में इसलिए एलिजाबेथ कहती आप विश्वास करती हैं, इसलिए आपके साथ जो कुछ प्रभु ने कहा पूरा हो जाएगा। हम माँ मरियम के साथ मिल के बड़ा दिन मनाने के लिए तैयार करें। जब हम विश्वास करते हैं, हमें विश्वास हमारे लिए वरदान है। इसके साथ हमारी एक जिम्मेदारी है कि हम विश्वास का जीवन जीते। ये विश्वास का जीवन हम जी हम बिताए अपने समाज में, अपने परिवार में। एक जिम्मेदारी होती है।
बड़ा दिन केवल बड़ा खाना में या दूसरों को खुशियां बांटने में या कुछ दान देने में सीमित ना रहे। बड़ा दिन ईश्वर का प्रेम का अनुभव करने का अवसर है। साथ साथ हम अपने जीवन को परिवर्तित करें कि हम ख्रिस्त का साक्ष्य दे सके। ख्रिस्त का अनुभव करके हम दूसरों की सेवा में लग जाए, जैसे माँ मरियम ने आज एलिजाबेथ के घर आकर सेवा करने के में लगी है। आइए हम प्रार्थना करें। ये प्रभु, हम तुझे धन्यवाद देते हैं, तेरे अमर प्रेम के लिए धन्यवाद देते हैं। प्रभु, तूने मुझे इतना प्यार किया, हर एक मानव को तूने प्यार किया, क्योंकि हर एक मानव को तूने अपनी प्रतिरूप में बनाया है। इतना नहीं नहीं तूने मानव के उद्धार के लिए अपने पुत्र को भेजा, अपना प्रेम को तूने यीशु के रूप में बनाकर हमको दे दिया। इसमें सहयोग देने के लिए तूने माँ मरियम को चुना था, एक कुंवारी को चुना और उनके जीवन को तूने एक प्रकार का धन्य बनाया। और साथ साथ उनके इतने जिम्मेदारी दी, एक पुत्र के साथ लगे, उस पुत्र के दुख भोग का सहभागी बने। हमें विश्वास का वरदान मिला है, ये कृपा है, साथ साथ ये एक जिम्मेदारी है कि हम तेरे पुत्र के अनुरूप जीवन बिताए और तेरे पुत्र को हम व्यक्तियों समाज के जीवन में उतारे, अपने आचरण से, अपने सेवा से, अपने प्रेम से। हे प्रभु, बड़ा दिन हमारे लिए कृपा का अवसर बने और साथ साथ हमारे परिवार को, हमारे समाज को हम अपनी सेवा के द्वारा धन्य बना दे। हमें कृपा दे, ये शक्ति दे, ये बुद्धि दे, ये सामर्थ्य दे, ताकि हम यीशुमय हो जाए और हम यीशु के जीवन को अपनी सेवा के द्वारा समाज में प्रकट कर सके। ये प्रार्थना हम करते हैं हमारे प्रभु ख्रिस्त के द्वारा, आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।